बिहार का जनादेश क्या कह रहा है, क्या तस्वीर पेश कर रहा है बिहार का जनादेश 2020, ये जरा अब हम आपको बताने की कोशिश करते हैं। स्ट्राइक रेट जो है वो कैसा रहा ये जरा देखिए। ये पूरा लेखा जोखा दरअसल हमारे पास आ चुका है बिहार के जनादेश का 2020 का। और आप देखिए बीजेपी के खाते में इस बार 74 सीटें गई हैं, यानी RJD जो सबसे बड़ी पार्टी है उससे सिर्फ एक सीट कम। वहीं JDU के खाते में 43 सीटें गई हैं, यानी सीधे तौर पर बिहार में अब बड़े भाई की भूमिका में आ गई है बीजेपी 74 सीटों के साथ। इसके अलावा RJD, ये नहीं कहा जा सकता कि Tejashwi Yadav का जादू नहीं चला है, युवा नेतृत्व पर भरोसा जताया है बिहार ने बहुत हद तक, और RJD सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बनी है, सबसे बड़ी पार्टी बनी है 75 सीटों के साथ। वहीं कांग्रेस पार्टी की अगर बात करें तो 70 सीटों पर चुनाव लड़ी, लेकिन सिर्फ और सिर्फ 19 सीटें ही जीत पाई। यही वजह है कि अब कांग्रेस के सहयोगी भी हमलावर हो रहे हैं और कह रहे हैं Tejashwi Yadav का बेड़ा गर्क कर दिया कांग्रेस पार्टी ने दरअसल। बहरहाल LJP की अगर हम बात करें तो LJP देखिए इस बार एकला चलो रे की नीति पर चले थे चिराग पासवान, अकेले अपने दम पर चुनाव लड़ने का उन्होंने फैसला किया। एक सौ सैंतीस सीटों पर उम्मीदवार उतारे, लेकिन हासिल क्या हुई? सिर्फ और सिर्फ एक सीट। और एक, इस एक सीट के बारे में आपको बता दें कि 333 वोटों के अंतर से सिर्फ यहां पर LJP का कैंडिडेट जीता है। स्ट्राइक रेट की बात की जाए तो आप देखिए बीजेपी की स्ट्राइक रेट जो है वो छियासठ फीसदी रही, वहीं JDU की स्ट्राइक रेट जो है वो सैंतीस दशमलव चार फीसदी रही है, वहीं RJD की स्ट्राइक रेट बावन फीसदी रही है, बावन फीसदी। कांग्रेस का स्ट्राइक रेट अगर हम देखें तो सिर्फ और सिर्फ सत्ताईस फीसदी है, वहीं LJP का स्ट्राइक रेट तो शून्य से भी कम है। अब वोट परसेंटेज की बात हम कर लेते हैं। बीजेपी के खाते में उन्नीस दशमलव पांच फीसदी वोट गए, साढ़े उन्नीस फीसदी वोट गए। वहीं JDU के खाते में पंद्रह दशमलव चार फीसदी वोट गए हैं, यानी वोट शेयर के हिसाब से भी बीजेपी बड़े भाई की भूमिका अदा करती हुई नजर आ रही है। यह JDU के लिए, NitishKumar के लिए बहुत बड़ी चिंता का सबब है। वहीं अगर हम बात करें RJD की, RJD का वोट शेयर कितना रहा? तेईस फीसदी। यहां पर भी बाजी जो है वो RJD ने मारी है, यानी वोट शेयर के हिसाब से भी RJD बिहार की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी बनी है। और वहीं कांग्रेस का अगर वोट शेयर हम देखें तो साढ़े नौ फीसदी है और LJP का पांच दशमलव सात फीसदी। यह है बिहार का जनादेश 2020 जिसका हम जिक्र कर रहे हैं। लेकिन कुछ अहम सवाल खड़े हो गए कि महागठबंधन की सहयोगी कांग्रेस पार्टी ने क्या RJD का बेड़ा गर्क किया। दूसरा बड़ा सवाल यह उठ रहा है कि मुख्यमंत्री क्या NitishKumar ही बनेंगे। बीजेपी साफ कर चुकी, बीजेपी का रुख बिल्कुल साफ था पहले से भी और अभी भी है आधिकारिक तौर पर कि JDU की सीटें भले ही कमाएं, मुख्यमंत्री NitishKumar ही होंगे। लेकिन अब ऐसा होगा क्या, इसको लेकर सवाल उठने लगे हैं।
धुआँ धुआँ सा ये शहर क्यों दिखता है? सुना है बाजार में धुएँ का सामान बिकता है। ये दिवाली सिर्फ दिए वाली।